चार जुलाई से सुरू होने जारा शावन का महीना शावन में भोले नाथ की पूजा का है बड़ा महत्तो देवों के देव महादेव को शमर्पित शावन महीना इस वार 69 दिनों का होगा हिंदु पंचांक के इनस्वार अधिक महास होने की वज़य से इस वार शावन एक नहीं दो महीने का होगा सावन महा की सुरूआत चार जुलाई से होगी और 31 अगर्श तक सावन महास रहेगा इस वार शावन महास में चार की बजाए आठ सो मार आएंगे शावन महीने की सुरूआत आशार की फूरी मतित के अगले दिन से होती है अयोध्या वास्यों को इसी साल मिलेगा इंटरनेशनल एयर पोर्ट नवंबर तक सुरू हो जाएगी हवाई शेवा अयोध्या वासियों को इंटरनेशनल एरपोर्ट की सौगात इसी साल मिलने जा रही है अयोध्या इंटरनेशनल एरपोर्ट के कारेवाहक निदेशक के अंसवार नवंबर तक अयोध्या से फ्लाइट सुरू करने के लक्ष के साथ हो रहा है निर्माड कार और पहले दिल्ली मुंबई के लिए शुरू हो सकती है उडान ब्रंदावन के प्रेम मंदिर में बम की सूचना से मचा हड़कम वक्तों में भी रहा अफ्रात अपरी का माहुल उत्तर पिरदेश के ब्रंदावन में प्रेममंदिर में बम की सूचना से हड़ कम मज गया प्रेममंदिर में बम होने की जानकारी पुलिस को लगी केदारनाथ में अभग्त कर्षकेंगे गर्व ग्रह के दर्शन लगातार भीड के कारण पहले सबा मंडल से हो रहे थे दर्शन केदार नात धाम आने वाले यात्रियों के लिए अच्छी ख़वर है अब यात्रियों को बाबा केदार नात के दर्शन सबा मंडल से नहीं बलकि मंदिर के गर्व ग्रह में जाकर ही होंगे पहले लगातार यात्रों की भीड होने के कारण सवा मंडल से दर्शन कराये जा रहे थे धाम में इन दिनों वक्तों की शंक्या कम हो गई है लगातार वारिश होने के कारण अब धाम मुश्किल से 5000 के आसपास ही भक्त पहुँच रहे हैं इस साल साबन में हैं 9 मंगला गौरी वृत अकंड सोबाग के लिए महिलाएं रखती है ये वृत चार जुलाई से साबन शुरू हो रहा है साबन के सोंबार की तरह हर मंगलबार को मंगला गौरी वृत का भी विशेश महत्त है साबन का महीना भगवान शिब को सबसे प्रिये है जैसे साबन के महीने में सोमबार का महत होए उसी तरह मंगल बयार का भी इस दिन महिलाएं मंगला गौरी ब्रत रखती है ये ब्रत महिलाएं अखंड सोवाग की प्राप्त के लिए रखती है ब्रत भाले दिन माता पारवती की पूजा की जाती है और उन्हें शुआक की सामगरी अर्पित की जाती है खास बात यह है कि इस बार शाबन का पहला मंगला गोरी ब्रत शाबन के पहले दिन ही पढ़ रहा है बाबा बरफानी के दरबार में पहले दिन पहुँचे दस हजार से ज्यादा वक्त मंतरो चार के साथ की गई भोले नाथ की पूजा बाबा बरफानी के दरबार में भक्तों का पहुचना सुरू हो गया है मंतरो चार के साथ आरादना की जा रही है बाबा बरफानी के दरबार में पहले दिन जस अजार से ज़्यादा श्रत धालू पहुँचे और विद्विधान से बाबा बरफानी की पूजा अर्चना की इस बार अमरनात यात्रा के लिए विसेश इंतजाम किये गए हैं वक्तों की सुरक्चा का विसेश ख्याल रखा गया है चार जुलाई से सुरू हो रही है कावड यात्रा इस साल दो महिने का होगा शावन कावड यात्रा की शुरुआत चार जुलाई से हो रही है पवित नदी गंगा से गंगा जल लाकर कावड ये करते हैं वोले नात का अवशेक कई क्लोमीटर पैदल चलकर कावड यात्रा करते हैं इस वार सावन दो महिने तक चलेगा ऐसे में इस साल कावड़ियों को भी शिप भक्त के लिए ज़्यादा समय मिल जाएगा शे जुलाई को है शावन संकस्टी चतुर्ती विरत फगवान गणेश की पूजा से बढ़ेगा शौभाग्य शावन माश में कश्न पक्च की चतुर्ती को गजानन संकस्टी चतुर्ती कहा जाता है इस वार 6 जुलाई को शावन की संकस्टी चतुर्ती मनाई जाएगी व्रत करने से सुक और शौभाग्य में व्रत होती है और मनो कामना पूरी होती है इसका आरंब 6 जुलाई को सुबह 6 बज कर 31 मिनट पर और शमापन 7 जुलाई को रात में 3 बज कर 13 मिनट पर होगा NRI वक्त ने शाई बाबा को सोने का मुकुट चड़ाया 20 लाक रूपयों में बनकर तयार हुआ है ये सोने का मुकुट गुर्पूर्मा के पावन पर पर अमरीका के NRI वक्त ने सेडी साई बाबा मंदिर को 20 लाक रूपयों का सोने का नकाशी दार मुकुट अरपड किया गुर्पूर्मा के पावन अबसर पर बक्तों की भीड धार्मे किस्तानों पर देखी गई 16 जुलाई को मनाई जाएगी करक शंक्रांत मितुन से निकल कर करक राश में जाएंगे शूर देओ 16 जुलाई मितुन राश से निकल कर भगवान शूर करक राश में जाएंगे जब सूर करक राश में प्रवेश करते हैं तब करक शंक्रांत का पर मनाया जाता है इस दिन स्नान और दान का विश्चेश महत्तो है सूर की राश परवतन का अलग-अलग राशियों पर होता है प्रभाव अयोध्या की राम मंदिर में प्राण प्रितिष्टा का कारिकरम लाइब दिखाया जाएगा कारिकरम की पूरी जिम्मेदारी RSS समालेगा अयोध्या में स्री राम जनबू मंदिर के गर्व ग्रह में राम लला की मूर्ती प्राण प्रितिष्टा कारिकरम को पूरे देश का मेगा इवेंट बनाने की तयारी है स्री राम जन भूम मंदिर में प्राण प्रितिष्टा का कारिक्रम भी कई इस्तानों पर लायद दिखाया जाएगा प्राण प्रितिष्टा कारिक्रम की पूरी जिम्मेदारी राश्ची स्वयम सेवक संग समालेगा टेश्ट के मां सचो चमपत राय ने ये जानकारी दी